एफ सी पी टेन में प्रोजेक्ट का निर्माण किस प्रकार करते हैं। एफ सी पी टेन में प्रोजेक्ट का निर्माण करने के लिए हमें टाइमलाइन विंडो में ऑप्शन दिया गया है, न्यू प्रोजेक्ट आइकन यहाँ पर दिया रहता है। आप इस आइकन पे क्लिक करके नए प्रोजेक्ट का निर्माण कर सकते हैं। प्रोजेक्ट के अंतर्गत जो टाइमलाइन होती है उस टाइमलाइन पे हम लोग ऑडियो और वीडियो क्लिप को असेंबल करते हैं, रिफाइन करते हैं और फाइनल मूवी का निर्माण करते हैं। एफ सी पी टेन में एक टाइम पर केवल एक ही प्रोजेक्ट को ओपन करने की सुविधा प्रदान की गई है। यदि आपको दूसरा प्रोजेक्ट को टाइमलाइन पे यूज़ करना है या प्रोजेक्ट में यूज़ करना है तो उसको यूज़ करने के लिए हम लोग कंपाउंड क्लिप का प्रयोग करके उसका प्रयोग करते हैं, जो कि एफ सी पी सेवन से डिफरेंट तरीका है। इसके बारे में हम आपको आगे के आने वाले ट्यूटोरियल में बताएंगे कि उसका प्रयोग हम किस प्रकार करते हैं। सबसे पहले हम आपको बता रहे हैं कि एफ सी पी टेन में नए प्रोजेक्ट का निर्माण किस प्रकार करते हैं। सबसे पहला आप और आसान तरीका है कि आप टाइमलाइन विंडो में दिए गए आइकन पे क्लिक करके नए प्रोजेक्ट का निर्माण कर सकते हैं। यहाँ पर क्लिक करेंगे तो यहाँ पर आपके सामने प्रोजेक्ट का नाम आता है, मंत्रा ट्यूटर एफ सी पी टेन। यहाँ पर टाइम कोड आप बता सकते हैं, प्रोजेक्ट की स्टार्टिंग किस टाइम कोड के हिसाब से हो। Set based on first clip, जो क्लिप पहले लाएंगे उसके हिसाब से उसकी सेटिंग हो, या कस्टम सेटिंग का प्रयोग करेंगे। आप यहाँ क्लिक करके कस्टम सेटिंग पहले से ही डिसाइड कर सकते हैं। यहाँ पर हम एक और ऑप्शन होता है कि आपको यहाँ बताना होता है, आप बताते हैं कि जो हम प्रोजेक्ट क्रिएट कर रहे हैं किस इवेंट के अंतर्गत क्रिएट कर रहे हैं, तो आपको यहाँ पर वो इवेंट बताना होता है। हमने इसका सेलेक्ट किया, ओके किया, और अब आप देखिए टाइमलाइन पर एक ब्लैक ट्रैक आपको दिखाई पड़ रहा है और यहाँ पर टाइमलाइन का निर्माण हो गया है। यहाँ एफ सी पी सेवन और एफ सी पी टेन में ज़्यादातर यूजर्स को सबसे ज़्यादा प्रॉब्लम टाइमलाइन पे काम करने पर ही होती है, क्योंकि यहाँ पे कोई विजुअल ट्रैक्स नहीं होते हैं। आने वाली क्लिप के साथ ही ट्रैक्स का निर्माण ऑटोमेटिक होता है और ये मैजिकल ट्रैक्स होने की वजह से ये ऑटोमेटिक क्लिप्स का मूवमेंट भी आवश्यकता अनुसार होता रहता है। ऐसा नहीं है कि कोई क्लिप ऑटोमेटिक अपने हिसाब से मूव करती है, उसका मूव होने का एक बेसिक तरीका है और बेसिक आधारभूत सिद्धांत है जिसके हिसाब से वो वर्क किया जाता है। सबसे पहले एफ सी पी टेन में काम करने के लिए आपको टाइमलाइन वर्कफ्लो को समझना अति आवश्यक है और उसके बारे में हम आपको डिटेल में बताएंगे। नया प्रोजेक्ट बनने के साथ आपके सामने ये टाइमलाइन ओपन हो जाती है, तो इसमें कई सारे ऑप्शंस हैं, इनके बारे में बता रहे हैं आपको हम। और दूसरा तरीका भी आपको बताते हैं कि नया प्रोजेक्ट का निर्माण किस प्रकार किया जाता है। आप चाहें तो फाइल में जाकर के।
न्यू में जाएंगे, यहाँ पर भी प्रोजेक्ट बनाने का ऑप्शन उपलब्ध है और यहाँ पर क्लिक करके आप नए प्रोजेक्ट का निर्माण कर सकते हैं। इसके अतिरिक्त आप कमांड एन यानी कीबोर्ड पर कमांड की को प्रेस करके यदि आप एन की को कमांड के साथ प्रेस करते हैं तो नया प्रोजेक्ट बन जाता है। एफ सी पी टेन में काम करने के लिए आपको सबसे बेसिक आधारभूत सिद्धांत आपको समझ में आना अति आवश्यक है। एफ सी पी टेन में वर्क फ्लो किस प्रकार काम करता है, यानी एफ सी पी टेन के फ्रेमवर्क को किस प्रकार ऑर्गेनाइज किया गया है। सबसे पहले आपके इवेंट पैनल में लाइब्रेरी बनती है। लाइब्रेरी के अंतर्गत आप इवेंट बनाते हैं, जहां पर आप उन फाइलों को इंपोर्ट करते हैं जिन फाइलों को उस आपको प्रोजेक्ट में यूज करना होता है, जो कि हम F C P event library में सेव करते हैं इवेंट को। इसके बाद बारी आती प्रोजेक्ट की। प्रोजेक्ट को इससे पहले के एफ सी पी वर्जन में सीक्वेंस कहा जाता था और इवेंट को हम लोग प्रोजेक्ट कहते थे। बेसिकली अंतर यह है, एफ सी पी सेवन में जिसको हम प्रोजेक्ट कहते थे वो यहाँ पर इवेंट के नाम से जाना जाता है और जिसको हम सीक्वेंस कहते थे उसको हम प्रोजेक्ट कहते हैं। इसलिए ज़्यादातर एडिटर्स में सबसे ज़्यादा कंफ्यूजन इसी बात को लेकर के है कि इवेंट और प्रोजेक्ट में कंफ्यूजन क्रिएट हो जाता है। बेसिकली आप समझ लीजिए, एफ सी पी टेन में इवेंट को हम एफ सी पी सेवन में प्रोजेक्ट के नाम से जानते थे और एफ सी पी टेन में जिसको हम एफ सी पी सेवन में सीक्वेंस के नाम से जानते थे वहाँ एफ सी पी टेन में प्रोजेक्ट बन गया है। यानी प्रोजेक्ट को हम एफ सी पी टेन में इवेंट कहेंगे और सीक्वेंस को हम प्रोजेक्ट कहेंगे, तो आपकी सारी प्रॉब्लम सॉर्ट आउट हो जाएगी। यानी एक इवेंट में एक से ज़्यादा प्रोजेक्ट का निर्माण किया जा सकता है। जैसा कि पहले हम एफ सी पी सेवन के प्रोजेक्ट्स के अंतर्गत कई सारे सीक्वेंस का निर्माण करते थे, लेकिन एक टाइम पर एक ही सीक्वेंस यूज किया कर सकते थे, ओपन रहते थे लेकिन यूज एक टाइम पर एक ही सीक्वेंस करते थे। उसी प्रकार से एफ सी पी टेन में आपके पास एक इवेंट में कई सारे सीक्वेंसेस का निर्माण कर सकते हैं और एक टाइम पर एक ही सीक्वेंस यानी प्रोजेक्ट को यूज करते हैं और काम करते हैं। इवेंट को आप पहले प्रोजेक्ट कहते थे और सीक्वेंस को हम सीक्वेंस कहते थे। यहाँ पर सीक्वेंस आउट हो गया है और सीक्वेंस का नाम प्रोजेक्ट पड़ गया है और प्रोजेक्ट को हम लोग इवेंट्स कहते हैं। यदि आपका ये कंफ्यूजन दूर हो जाएगा तो आपको काम करना बहुत ही ईजी हो जाएगा। और इस प्रोजेक्ट के अंतर्गत आप ऑडियो वीडियो को असेंबल करते हैं, रिफाइन करते हैं, फाइनल मूवी बनाते हैं, उनको कट करते हैं, स्पेशल इफेक्ट का प्रयोग करते हैं जो को हम किसी क्लिप के ऊपर प्रयोग करते हैं।
क्लिप्स। क्लिप्स बेसिकली छोटा इक्विपमेंट होता है एफसीपी ऑर्गेनाइजेशन फ्रेमवर्क के अंतर्गत। Clip represent a individual unit of media in FCP. Clip एक इकलौती स्वयं में एक मीडिया होती है, यूनिट होती है, जिसको हम एफसीपी में प्रयोग करते हैं। ये clip can stand for a movie. ये क्लिप एक मूवी हो सकती है, एक इमेज हो सकती है, निस्टर सीक्वेंस हो सकता है, या जनरेटर जनरेट की गई क्लिप हो सकती है, ऑडियो फाइल हो सकती है, या क्लिप जो को हम इवेंट फोल्डर में स्टोर किया है या इवेंट ब्राउज़र में स्टोर किया है उसे भी हम क्लिप कहते हैं। यहाँ पर हम आपके सामने शो होता है उस प्रोजेक्ट का नाम जिस प्रोजेक्ट पे हम काम करते हैं। यानी एक इवेंट के अंतर्गत कई सारे प्रोजेक्ट बन सकते हैं। आप जिस भी प्रोजेक्ट को चाहें एक टाइम पे उस को आप ओपन कर सकते हैं। एक टाइम पे एक ही ओपन होगा। और यहाँ पे आप डबल क्लिक करके, जैसे कि हम एफ सी पी सेवन में सीक्वेंस आइकन पे क्लिक करके उसके टाइमलाइन पे उस सीक्वेंस को ओपन करते थे, वैसे ही हम इवेंट में क्लिक करके उस प्रोजेक्ट को आप ओपन कर सकते हैं। आप अपने प्रोजेक्ट से, जैसे कि आप एफ सी पी सेवन में किसी भी सीक्वेंस को डिलीट कर सकते थे, उसी प्रकार इसको भी आप यहाँ से डिलीट कर सकते हैं। ओपन प्रोजेक्ट, डुप्लीकेट बना सकते हैं, प्ले कर सकते हैं, स्नैपशॉट का बना सकते हैं। इस प्रकार आप एक से ज़्यादा प्रोजेक्ट बना करके उनको हम अपनी टाइमलाइन पे अलग-अलग तरीके से काम कर सकते हैं। इस टाइमलाइन पे हम आपको कई सारी चीज़ें होती हैं। ये टाइम कोड होता है, ये ट्रैक होता है। यहाँ पर ट्रैक को जूम इन जूम आउट करने की क्षमता होती है। इससे हम ट्रैक की हाइट को कम ज़्यादा करते हैं। आप आगे के ट्यूटोरियल में देख लीजिए कि हम क्लिप को किस प्रकार मार्क करते हैं और टाइमलाइन पे किस प्रकार लाते हैं। फिर हम टाइमलाइन पे बताएंगे किस प्रकार वर्क किया जाता है।
हमारे इस वीडियो ट्यूटोरियल को देखने के लिए धन्यवाद। यदि आपको हमारा वीडियो अच्छा लगा हो तो आप शेयर करें, जिससे कि ये वीडियो उन लोगों तक पहुंच सके जिन लोगों की इसकी आवश्यकता है। और यदि आप हमारे सब्सक्राइबर हैं उसके लिए धन्यवाद। और यदि आपने अब तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को हिट जरूर कर दीजिएगा। धन्यवाद।